किसी ने सिग्रेट डी तो किसी ने गर्द, किसी ने चरस, आफू तो किसी ने शराब डी इस खुशाल जिन्दगी के सफ़र की सारी आदते खराप करती लोग अकसर बहारी चुनोतियों से तो लट लेते हैं लेकिन उनके अंदर की चुनोतिया उन्हें खोपला करते हैं नशा एक ऐसी चीज है जिसका अंतसरिफ विनाश और विनाश ही करता है कभी खुशिया गम के बहाने तो कभी शान और शौकत के लिए किये जाने वाला नशा कब लट बन जाता है इसका पता भी नहीं चलता कुछ पल भर की मज़ा जिन्दगी भर की सजा कब बन जाती है इसका अंदाजा भी नहीं लटाया जा सकता नशे के कारण कई जिन्दगिया बरबाद हुई है और सही समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो और कई जिंदगिया बरबाद हो सकती है पर क्या इसका इलास्वंभव है? हमारी टीम ने इस पर रिसर्च किया है और पाया है कि नशा एक बिमारी है और इसका इलास्वंभव है पिछले कुछ सालों में भारत के साथ साथ पुरे विश्व भर में नशा खोर, नशा पीडितों की संक्या में इजापा हुआ है इसी नशे के कारण किसी ने हत्या तो किसी ने आत्म हत्या करने के मामले भी सामने आये हुए है इसी गंबिर परिणाम को देखते हुए नशी के नुकसान के प्रती जागरुकता लाने के लिए और साथ ही साथ नशा मुक्ती के लिए कुछ संस्ताय भी आगे आई है और उन संस्ताओं में से एक है भंडारा विसन मुक्ती एवं पुनर्वसन के अंदर यहां के मेंगेट से प्रवेश करते ही रास्ते के दोनों तरब की हरे भरे बहुत है आपका स्वागत करते हैं इंट्रोडक्शन रूम में पेशन्स की कॉंसिलिंग करने के बाद लोहे की दरवाजे से अंदर आने पर सबसे पहले उन्हें डिटॉक्स रूम में रखा जाता है साथ आट दिन यहां कुछ सेशन करने के बाद रूग्णू का मानसिक तनाव दूर करने के लिए यहाँ पर ट्रीटमेंट किया जाता है यहाँ पर जनरल वाल्ड है और डिलक्स रूम भी यहाँ पर एसी रूम भी है और सूपर डिलक्स रूम भी यहाँ पर अपने हिसाब से रुगनों को सेवाई दी जाती है और अगर आपको प्राइवेसी चाहिए तो यहाँ पर प्राइवेट AC Deluxe Room भी अविलेबल है जहाँ पर VIP Treatment दी जाती है साथ में AC Ward भी अविलेबल है एक अनुशासन के चलते यहाँ पर पेशन्स और केरिटेकर दोनों के लिए ट्रेस कोड है रोज की एक दिन चरिया है बड़े से हॉल में सब मन शानती के लिए और सामुहिक प्रार्थना एवन योगा के लिए इखटा होते है यहाँ पर माइंड को डायवर्ड करने के लिए जगा जगा पर नशामुक्ति के स्लोगांस एवन पोस्टर लगे है जो नशे से दूर जाने की मानसिकता सब के मन में निर्मान करते है रिलाक्स टाइम में पेशन्स न्यूस पेपर पढ़ते है या मनोरंजन के लिए टीवी पर प्रोग्राम्स देखते है यहाँ पर मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ साथ मेडिटेशन भी किया जाता है चेस, कैरम, इन खेलों के साथ साथ कुछ मैदानी खेल भी यहाँ पर खेले जाता है प्रोच्सान के लिए यहाँ पर खेल प्रतियोगता का भी आयुजन किया जाता है पूद, नाश्टा, खान पार, डायेट का ध्यान रखते हुए साक्रीत भोजन के लिए यहाँ प्रशिक्षी शेफ है जो स्वाधिश्ट भोज बनाता है यहाँ पर स्वच्चदा के साथ-साथ कॉलिटी का भी पूरा खयाल रखा जाता है इसलिए यहाँ पर आए लोगों को घर जैसा माहोल यहाँ पर लगता है यहाँ पर डेवी विजिट देने के लिए डॉक्टर अश्विन हटवाल आते है और सब की सेहत का खयाल रखते है मेडिकेशन मिस ना हुआ और कांसलिंग पार्ट कंटिन्यू चलता रहा तो पेशन को कहिना कि यह फील होना शुरू हो जाता है कि नहीं अभी हम यहाँ से बहाला सकते हैं यहाँ पर जगा जगा रखे CCTV क्यामेरे से 24 होर्स मॉनिटरिंग की जाती है उच, नी, जाती धरम, मजहब सब भुला कर यहाँ सब एक हो जाते हैं भजन संद्या के साथ साथ यहाँ पर अपने मजहब के हिसाब से इबादत करने का पूरा फ्रीडम है यहाँ पर की जाने वाले आईरुवेदिक ट्रीटमेंट यहाँ के इलाज का एक एहम हिस्सा है सुभर से लेकर रात तक हर पेशन का शेडुलिंग बना हुआ होता है बिहेवेयर, कॉंसिलिंग, सिबिटी थेरपी, ग्रूप डिसकर्शन और शेरिंग क्लास के साथ साथ की जाने वाले अन्य शेशन से पेशन को खोई हुई पॉजिटिव एनरजी मिलती है और नकारात्मता दूर होती है योगा मेडिटेशन के लिए योग तग्य, सिहत का खयाल रखने के लिए प्रशिक्षी डॉक्टर्स, नर्शिन स्टाफ, पढ़ने के लिए बुक्स, न्यूस पेपर, मनोरंजन के लिए टेलिविजन, खेल खेलने के लिए प्रोच सहन, तनाव दूर करने के लिए इस वैसन मुक्ति केंदर के प्रति वहां गोतज मताब रखत करते हैं अब अपना पन लग रहा है यहां, इतने लोग हैं कि सब हम मिल जुल के चलते हैं, बहार की जिंदगी की कुछ यादी नहीं आती है, बहुत बढ़िया लगता है यहां ऐसा लगता है कि हम यहीं रह जाएं बढ़िया लगे कोई कि मिल जुल के चलना पड़ रहा हैं, और यहां नसावस्ते का कुछ याद नहीं आता, न कुछ गलत चीत की, न संगती की, बहुत बढ़िया लगता है नकारात्मक ताको दूर कर, सकारात्मक शक्ति का और नई उर्जा का संचार कर, नशाखोरी का इलाद संभव है, यह भंडारा व्यसनमुक्ति केंद्र ने सिद्ध किया है मन में दुनिया जीतने का एहसास लाना है, बढ़ती नशाखोरी से अगर छुटकारा पाना है, तो आज ही संपर्क करे, भंडारा व्यसनमुक्ति केंद्र एवं रीहेबिलिटेशन सेंटर